मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई दोस्तो बॉलिवर्ड सेलेब्रिटी की सेहत और फिगर से आप बहुत इंप्रेस होते होंगे है ना लेकिन इसके लिए क्या आप जानते हैं कि वो कितनी कड़ी मेहनत करते हैं और ना ही वो सिर्फ कड़ी मेहनत करते हैं बलकि अपने खाने पीने का पूरा खयाल भी रखते हैं आज हम आपको बताएंगे कि खुद को फिट और मेंटेन रखने के लिए ये सितारे क्या खाते हैं आप चाहें तो उनके डाइट प्लान को भी फॉलो कर सकते हैं बात करेंगे सबसे पहले मलाइका अरोडा की इस सुम्ण में मलाइका ने कैसे अपने आपको फिट रखा है ये बात हर कोई जानता है 45 साल की मलाइका अरोडा स्टिक्ट डाइट के साथ स्टिक्ट फिटनिस रूटीन भी फॉलो करती हैं आपको बता दें कि मलाई का सुभा नाश्ते में इडली, पोहा, उप्मा या दलिया खाती हैं, इसके साथ वो फल भी अपनी डाइट में जरूर शामल करती हैं बात करेंगे अब बॉलिवुड के हैंसम हंग एक्टर जॉन अबराहम की जॉन अपने नाश्ते में छे अंडे, चार विड मक्षन मार के, दस बादाम और एक बड़ा ग्लास जूस जरूर लेते हैं लेकिन इसके साथ वो रोजाना कसरत करना बिलकुल भी नहीं भूलते अब बात करेंगे रितिक रोशन की रितिक रोशन के तराशे हुए शरीर और एनरजी लेवल को देखकर इस बाद पर यकीन करना मुश्किल है कि उनकी उम्र 40 के पार है बात करें अगर इनकी डाइट की तो सुबह नाश्ते में ये चार अंडे, दो ब्राउन प्रिट, एक प्रोटीन शेक और खूब सारे ताजा फल जरूर खाते हैं इसके बाद लंच में वो दो रोटी, हरी सबसी, चिकन प्रिस्ट, डाल और रिस सलाद लेते हैं इसके बाद शाम चार बजे वो प्रोटीन शेक, चार अंडो की सैंड़िच और फल खाते हैं आखर में डिनर में वो छे अंडो का सफेध हिस्सा, ब्राउन ब्रिट, आधर चिकन या मचली और हरी सबसी खाते हैं रितिक इस पूरी डाइट को छोटी-छोटी मात्राओं में बाट कर पूरे दिन में छे बार खाते हैं वक आउट के 45 मिनट बात ही रितिक कुछ खाते हैं, दिन में कम से कम वो 8-10 क्लास पाने भी जरूर पीते हैं अब बात करेंगे बेगम पटोधी करीना कपूर खान की करीना का खाना बिलकुल भी शाही नहीं होता फिटनिस फ्रीक बेवो अपने दिन की शुडवात एक कप कॉफी और एक केला खाकर करती हैं इसके अलावा वो नाश्ते में एक कटोरी मुस्ली या दो पराठे और डही भी खा लेती हैं आपको बता दें कि करीना पूरी तरह शाकाहारी हैं अब बात करेंगे तिपिका पादु कॉण की तिपिका पादु कॉण जब अपने घर पर होती हैं तब तो वो उपमा या डोसा या कोई भी साउथ इंडिय नाश्ता करती हैं लेकिन मुंबई में वो हर सुभा अंडे या आमलेठी खाती हैं बात करेंगे सल्मान खान की सल्मान खान ब्रेकफास्ट में लो फैट दूद के साथ चार अंडे का सफेध हिस्सा लेते हैं वर्काउट से पहले वो दो अंडो का सफेध वाला हिस्सा अमीनो एसिट टैबलिट और रोटीन शेक लेते हैं वर्क आउट के बाद वो बादाम, ओट्स, टीन अंडों का सफेद वाला हिस्सा, प्रोटीन बार लेते हैं लंच में वो सलात के साथ सबजियां और पांच रोटी खाते हैं शाम के नाशते में वो प्रोटीन बार बादाम और दूसरे नट्स लेते हैं रात के खाने में वो वेगन सूप, मचली या चिकन, डू अंडो का सफेद वाला हिस्सा लेते हैं बात करें अगर शिल्पा शिट्टिकी तो शिल्पा नाश्ते में एक कटोरी दलिया और चाय लेती हैं इसके बाद वो कसरत करती हैं, उससे लोटने के बाद वो प्रोटीन शेक लेती हैं, इसके बाद वो कुछ खजूर और आठ किश्मिश खाती हैं, दोपहर के खाने में वो घी लगा कर रोटी खाती हैं, सबजी लेती हैं, चिकन और दाल भी उन्हें काफी पसंद है मीठे में उन्हें गुल्फी या चॉकलित खाना बेहत पसंद है बात करेंगे प्रियंका चोपडा की बॉलिवुट की देशी गल प्रियंका चोपडा खाने के मामले में बिल्कुल भी नखरे नहीं करती उनका मानना है कि जो भी मन करें वो खाओ आलू पराठा खाओ या पूरी खाओ अगर ठीक से आप एक्सेसाइज करेंगे मेहनत करेंगे तो हमेशा खाना खाके भी फिट रहेंगे तो ये थे आपके फेवरेट सितारे जो सुभा नाश्टे में क्या लेते हैं हमने इस बारे में आपको जानकारी दी तो अपसे आप इनके मताबिक या अपने मन मताबिक जो भी दिल करें वो नाश्टा जरूर करें पहरे भूले से नाश्टा स्किप ना करें और अपनी सिहत का ख्याल रहें फिट रहें खुश रहें इसी विशेश चानकारी के साथ दीजे हमें इजाज़त